नमस्कार दोस्तों मैं वैनिल बागडी फ्रॉम अच्रोल इंग्लिश एड्यूकेशन पर आपका हार दिख स्वागत है तो हम पिछली क्लासे में कुछ बात कर रहे थे भी ये थार्ड येर का जो इंग्लिश लिटरेचर की बात कर रहे थे हम उसमें जी एम होपकिन्स लिएशे मैं पंड़न उसका इन्प्रोडक्शन ने किर लिया ज सोन को सोनािट के बारे में पढ़ेंगे सोन record नाम है दाशी एंडआ यहां क्या नाम है बारे कि अद कि एंड़ और यहां कि यह सॉनेत की जियंग होपकिन्स का सॉनेत के बारे में पढ़े आज इसका अब जानते हूं मैंने सॉनेत के बारे में कुछ बताया होगा कर दो चौनेत चौने नाम से पता चल रहा है और यानि आठ लाइन कितने लाइन आठ लाइन और सस्टेट कि सब्सक्राइब इसे भी पता चल रहा है छह लाइन यानि आठ और छह लाइन किते हो गई चवदा लाइन यानि जो सॉनेट होता है सब्सक्राइब आठ लाइन होता है उसको कहा जाता है सब्सक्राइब यह दो पार्टों में विवाजीत है जी एम होपकिन्स का जो सॉनेट है इसका ही यहां लिप देता हूंगा को दाव सकाइब इंड दा स्काइल और सॉली धा सी मैं दा सी एंड दा इसकाले inge ना है इसका तो यह मोपकिन्स गलाइब बासिए इनधा इसकाय लाइब यह चॉदा लाइन हो का है सोनेट आप जानते हूंगे तो मैं सबसे पहले यह आर्ट लाइने उसकी बात कर रहा हूं यानि समुद्र पर उड़ता है उसके चकर लगाता है चारो तरफ उस पर बार-बार मन राता रहता है उस स्काईलर्ग पक्षी और समुद्र के बीच में त 14 अपकिंश क्या करता है जिस परकार समुद्रर स्कृ्टब्र को全 ये इसकी की इसockईलर्ग ऑक्षी यह कि किम गें निदर्षाय तेसी गया पिले कि एंडों It ये वो मानों की इसके मानों की मनिंसी तिया scientist क्या चल रहा है उसके बारे में बात करेंगा यह नेक्स्ट जो होगा आगे बात करेंगे इस स्टेट में तो सबसे पहले देखते आईए देखो कि on year and year to noises to all to end और दो इसको कि on year and year to noises to all to end कि कभी जी एम होपकिन्स ने कहा कि on year and year to noises to all to end कि जब वो समुदर पर जाता है किस पर समुदर पर जाता है तो दो परकार के वाजे सुनता है किते परकार की दो परकार की एचलिवहिंसंटसी इस अंसार को पतन वस्ता क्यों ले आतीत के वारें करती है तो to do all and Didn't यानि वो किसी का अंत कर रही है ईन्दि बहुत प्राचिन समय की बात करता है वह कि उनसे कंपेर करता है उस आवाजों को डोनों को ट्रेंश राइट रही द यहाँ पे ट्रेंशकाः वक्तिसंत्र होगा क्या गुवशिभूरन्ड की जो पड़ी यह पकी उसमें ताइड जवार्ब जवार देट रंक अबनेश्ट दा सोरे और इस लगफी यानी किनारा तट थ que किनारे के पास जैसे ही तुरस किनारे के पास जंहां आता है वह वाइस चला जाता है ये तुर prayer की एप यानि हैं रहता है नि और वापस जाना कि फ्लर्ड कि यह बार बार होती है मअनवOKS sorry किनारे के विरोध में हो Quem आते हुअ और आ किरैं बार बार करो किया है रिवाइस होती है कि लो लल और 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 ये क्या सबर इत्यान ब 안 और अब यह कर जना नहीं होगी क्योंकि यहां कभी कह राय अब जैंट वहां थैस्टेजाइन है यह अब इसका मजो मन है ना पतना वस्ताप में बिल्कुल नश्ट होने वाड़ा ऐसी बात करता है लो लेल ओ और ओर और आपिस गरजना के साथ यह इस raph compare जो मैं तुल मा कर रहा हूं उसके साथ ही समसार का क्या हो ओजाएगा फरिक फ्रिक्वंटिंग दीज वाइल मून、 जाँप और तर्ध मेंद कि फ्रिक्वंटूइंट जो यह लगातार किर्या होती है क्या फी यो फ्लाड और फाल जो किरिया को छानवा ने कि घानु मॉन शेल कि लगाता है व्म पूल मुंगा जो जो संद्रमा का मुझा दो पूर्म्ट म कि न अंद्र को सूल पूर्मा Start को खेंशने का तो उसे चीज़ को लेकर कियां बताएं कि वाइल मून यह जब ही आता है जब चंद्रमा आकाश में दिखता हुआ पूर मासी की रात हो तब ही यह जवार आता है शेल वियर एंड वेंड कि वह कहरा कि शेल वियर वियर का पहनना अब यहां पहनना नहीं होगा कर आना वेंड यह जाना में यह तभी किरियाह घज़िए जब करेंगे कि जब यह कि वह जो realizis के रहो में तो ऑफ्लेंड उस जगह पर पर का की मैं अब जैसे ही वो इसकी बात कर लिसने इस समुद्र के जो जवार आया समुद्र पे उसकी बात कर लिया हम इसकी कंपेर कर रहा है वो इसका ही लग पक्षी की बात कर रहा है कि जिस परकार यह जवार का आना जाना रहता है उसी परकार जो समुद्र के उपर जो पक्षी लहरा रहा ह त्ष्थ्थी मन्रा ऑकन उस्चालिक हो भी इसी परकार में रहता है कभी उपर आता है कभी नीचे कभी उपर आता है कभी नीचे जाता है तो यह कि लिए कि लिए वी दुखों का जो आना और जाना चला रहता है उसको लेकर हो जला क्यों कि व्यक्तियों कि दुख है वो भी ऐसे आते जाते रहेते जिस्क परकार वारबार कभी शिकार करने के लिए नीचा आता है फिर वापस कुछ उचाई पर वापस चला जाता है फिर नीचा आता है ऐसे स्टिफिक को वह कंपेर कर रहा है तो बात करें हम आगे तो बहुत ही शांदार सोनेट है अब यह जो आवाजे हैं यह अब फिर कहला कि विज्स रेस्ट अब सकेड श्कूर है एसका इसकी अबसुँदोर सुनता है जो आवजे जो गानान गाता है याल सौंग कि सबसंघर Presents लेकिन गाने कि जो गति हैं चौंग जो योगति है जबनी कि लाख घंड झान कि लैप में होई भी रहता है लेकिन क्या होता है कि नियुज्ट इसको रही है उसकी क्या नया गाना गाता रहता है और उसी गाने को क्या करता है रेपीट करता है इन क्रेप्स आफ क्रुळ ऑफ वाइल विंच व्रिल एंड पोर आप एंड फ्लेट म्यूजीक्तिन नौण्स्टु इसिल और इस्पेंड अब वह कह रहे हैं और जेम हॉपकिन्स को भी कहारे हैं कि इन क्रिप्स ऑफ क्रुड की वह गाना इस परकार होता है जो स्काइलाट पक्षी गाता है गाना वह परकार का होता है कि जिस परकार कि वाइ प्रकार का गाना है इतना कठी ने उसकी ले इतनी कठी ने फिर भी वो क्या गड़ता है आसानी से उस गाने को गाता है कभी उपर आता है फिर यानि उपर नीचे आता है तो भी उगाता हुआ आता है और उपर जाता है तो भी गाता हुआ जाता है लेकिन उसकी ताल में उसकी लेके अंदर कोई बदलाव नहीं होता है इतना शामदार गाना गाता है इस चीज़ को लेकर वो कंपेर कर रहा है उसके जिस परकार वो समुद्र की लहरेवा किनारे से टकराती है शोरे से टकराती है तर्ट से टकराती है बिल्कुल स्पीड से बिल्कुल स्पीड से टकराती ह वापिछ चले जाती है आती है वापिछ चले जाती है उसी परकार ये इसका इलर जो पक्षी है वह भी इसी परकार गाने को गाता है लेकिन वह बीच में कभी रुखता नहीं है कि and plate music and plate music till none to spill not spend बिना किसी समय खर्ष की या बिना किसी को खर्ष करना चैसे वाल चीज है इन कह BRC कि एंड प्लेट नुजीक यह प्लेट म्यजीक निछ को सirens नहीं Tet इसका ज़ी आप जानते जो यह नहीं अब जो रहें किसी भी भी कवज आप Ciao तिपिकल इसके समान बताया बताया ने कि एक बेड की जो उन होती है उसमें जो चले पड़ जाते हैं जो इसान को गाता है और जैसे उपर जाता है फिर भी वह ऐसे की घाता है जिस पर कालू नीक्चे आता है बिल्कुल कोई बदलाव नहीं होता उसके वाज में सांस भरती रहती है फिर भी वो गाने की ले एकदम बिल्कुल बराबर रहती है तब कहता है वो की बिल्कुल कोई समय नहीं लगता या कोई पैसर की वह नहीं होती इतनी बहुत शांदार चीज़े इता कुछ भी नहीं वहती है तो इसमें बिल्कुल उड़ने के साथ यह किरिया होती है गाना गाने की तो इन दोनों को कंपेर कर रहा है था सी एंड शकाइलर यानि समुद्र और स्काइलर को क्या कंपेर किया इसने अब वो देखो कई चीज़े आप यदी मैं अर्ण किया प्रेमिका कि क्या बताई थी उसने उसको कंपेर कर वा राता मनिस्तिति को दुखो को कि यह किस परकार दुख से बढ़ जाता है जिस परकार वो एक किनारे को छोड़के इसी जगत में दुखा वस्ता आती है या पतन वस्ता कारण बनती है क्योंकि लिट्रेचर है वाई यह लिट्रेचर लिट्रेचर में यह चोड़ता है कंपेर करना तो हर किसी चीज से आप विल्यम शेक्सिपियर क के से पढ़ाऊंगे उनमें हर चायदार कभी थे इंगले सिल्हार के जनक आए सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगड़े में आपके साम में परस्तोत करता हूं वो समझ में आ रहे हैं या आप टै करते हो लेकिन यह आप खुद नहीं पढ़ पाते हैं यह आप क्लास को देखते हो बच छोड़ देते हो लेकिन बार-बार रिवाइस कीजेगा बिल्कुल आसान सी चीज़े इसी लेंगवा आप डर लगता है कि English Literature बहुत टिपिकल सब्जेक्ट है बिल्कुल कोई टिपिकल नहीं है कि लिए आप अक्छे से दिमांग से पढ़े होगी तो बिल्कुल आसानी के साथ आपको समझ में आएगा तो यह थी आज की क्लास अब इसका अगला जो पार्ट है सस्टेट कि लिए सब्सक्ता है